नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, इन दिनों बिहार का एक बच्चा बहुत तेजी से इंटरनेट पर वायरल है जिसका नाम है Sonu. जी हां, आपको बता दें ये Sonu बहुत तेजी से वायरल हो रहा है और हर जगह पर इसकी वाहवाही हो रही है। सब जानना चाहते हैं कि आखिर ये Sonu है कौन, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि इस Sonu की उपलब्धि को देखते हुए अभी हाल ही में Sonu सूद ने जहाँ ये कहा कि इस बच्चे का पूरा खर्चा वो उठाएंगे, पढ़ाई लिखाएगा, तो वहीं अब सलमान खान ने इस बच्चे को एक बहुत बड़ा घर गिफ्ट देने की भी ठान ली है। और सलमान खान ने कहा है कि वो इस बच्चे को एक बहुत बड़ा घर, आलीशान बंगला देने वाले हैं गिफ्ट में। जी हां, आपको बता दें 14 मई को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार नालंदा पहुंचे थे। इस दौरान उत्क्रमित मध्य विद्यालय कल्याण बिघा में जन संवाद कार्यक्रम में लोगों की समस्याओं को वो सुन रहे थे। इसी कार्यक्रम में 11 साल का Sonu भी वहां पर पहुंच गया, जिसने CM नीतीश से बेहतर शिक्षा की मांग की थी। उसके बोलने का अंदाज ऐसा था कि वायरल हो गया। अब तक Sonu का नामांकन तो नहीं हुआ, लेकिन नीतीश कुमार से मिलने का उसे पछतावा हो रहा है। Sonu ने ये कहा कि वो एक IAS अधिकारी बनकर किसी के अंडर में काम नहीं करना चाहता और ये चीज़ें बहुत तेज़ी से वायरल हो गई और इसको लोग आत्मनिर्भरता से भी जोड़कर देख रहे हैं। लेकिन धीरे-धीरे करके बॉलीवुड में भी ये खबर वायरल हुई और उसके बाद जहां Sonu सूद ने इस Sonu की, छोटे से Sonu की पढ़ाई का पूरा खर्चा पूरे जीवन उठाने के लिए तैयार हो गए, तो वहीं दूसरी तरफ सलमान खान की तरफ से खबर निकल कर आ रही है कि सलमान खान इस छोटे से Sonu को एक बहुत बड़ा बंगला ऑफर करने वाले हैं। अब ये खबर बहुत तेजी से इंटरनेट पर वायरल है और माना जा रहा है कि ये Sonu इंटरनेट पर ना सिर्फ राज कर रहा है बल्कि लोगों के दिलों पर राज करने वाला है और आने वाले दिनों में ये Sonu बहुत तेजी से वायरल होगा और हो सकता है कि बॉलीवुड के कई और सेलिब्रिटी भी इस पर मेहरबान हो जाएं और उसके बाद इस Sonu को और भी कई सारी सुविधाएं मिलने वाली हैं। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।